महाराष्ट पुलिस ने भीमा पुरेगाओ के कारेकरताओं पर जो कारवाई की है उसके बारे में पूरे दलीत समाज में एक आक्रोश है पुलिस ने पहले कहा कि ये कारेकरता महाववादी संगटन से जुड़े हुए है इन्होंने भीमा पुरेगाओ को फंडिंग किया है दो दिन बाद पुलिस ने कहा कि प्रधान मंत्री के हत्या का शडियंत्र रचा गया है अगर प्रधान मंत्री के हत्या का शडियंत्र रचा गया है ये तो बहुती गंबीर बात है क्योंकि इस देश ने दो प्रधान मंत्री ऐसे साजिस के कारण गवा दिये हैं एक इंदिरागान की और दुसरे राजियोगान अगर ये माओ आदियों ने प्रधान मंत्री की हत्या करने का कोई शडियंत्र रचा है तो पुलिस को इसे गंभिरता से लेना चाहिए था लेकिन इन पाच कारेकरतों की गिरफतारी के बाद आज तक पुलिस ने कोई भी सबूत पेश नहीं किया है पुलिस कह रही है इनके कम्पिटर से दो मेल मिले है ये जो दो खत है उसके बारे में सारे मिडिया में चर्चा है एक तो पहली बात ये है कि अगर ये खत पुलिस के लिए एविडियन्स है तो ये पहले मिडिया के पास कैसे गए मीडिया के पास तो गए लेकिन BJP के जो प्रवक्ता है संभित पात्रा इनके पास भी गए अगर पुलिस के लिए ये अगर महत्वपुर्ण एवीडन्स है तो इसको तो कोर्ट में पेश करना चाहिए था आज तक इसको पुलिस ने कोर्ट में पेश नहीं किया है जो पुलिस ने रिमान नोट पेश की कोड में इसमें प्रदान मंДरे की खिलाफ हत्या की शाजिश का कोई जिक्र नहीं है इसमें कहा है यह माओववदी है माओवववदी संगटन जो है वो माहरास्तों में बैन किया हूँ संगटन है इनके संबंध है मावादियों से पुलिस ने 14 दिन की पुलिस कस्टडी इनकी डिबान की कोर्ट ने 7 दिन की पुलिस कस्टडी दिये ये पूरा जो मामला है बिल्कुल ही संदेयास्पद है क्योंकि पुलिस जिस तरह से काम कर रही है उस पर शक पैदा होता है एक तो भीमा कोरेगाओं की जो परिशत थी एलगार परिशत इसके तो सयोजक थे उस पे भुदपुर्वन नयमूर्थी पीबी सावन थे जो सुप्रीम कोड के नयमूर्थी थे और दुसरे नयमूर्थी बीजी कोड से पाटी जो मुंबई हाई कोड के भुदपुर्वन नयमूर्थी है वो भी थी तो ये कारे करता कहां से आए और वो क्या कर रहे थे अगर वो शाजी स्रश रहे थे और इसका पता पुलिस को दो मेहने पहले लगा था तो आज तक पुलिस चूप क्यों रही जिनों ने अपने देश में जो नक्सलवादी कारवाई होती है उसका अध्यन किया है उन पुलिस अफिसर ने मुझसे कहा है कि ये ख़द जिस प्रकार से लिखे गए है वो एक बचकाना हरकत लगती है माओवादी इस प्रकार से ख़द नहीं लिखते हैं और पदेश के भुद पूर्वे D.I.G. का कहना है कि माओवादी Coded Language में ख़द लिखते हैं एक दिस्वर के मेसेज भेजते हैं वो भी कॉड़ेड लैंगुज में भेजते हैं लेकिन इन खतों में तो पूरे शड़ियंत्र की जानकारी दिये क्या माववादी इतने चैडिश है कि वो अपना जो शडियंत रहे जो शाजी से पूरी जानकरी अपने खत में लिख दे दुसरा खत तो और भी खतरनात है क्योंकि उसमें प्रकाश अंबेडकर का नाम है उसमें कॉंग्रेस का नाम है उसमें मोदी जी को जो चुनाव में सफलता मिलिये उसके बारे में जिक्र किया है जो माववादियों के या नकसलवादियों के जानकर है उनका कहना है इन खतों पर विश्वास रखना बिलकुल ही मुश्किल है इसलिए हमें खवाल कुछने चाहिए महराश्टर पुलिस ने ये जो जानकारी हमें दिये क्या वो सच है या वो एक पॉलिटिकल स्टन्ट है मोदी जी को पॉपिलर बनाने की ये कोईशिस है जैसे की शरत पवार ने कहा है मैं शरत पवार के बयान को इसलिए अहमियत दे रहा हूँ क्योंकि शरत पवार ऐसे संसनिखेश बयान हमेशा नहीं देते शरत पवार महराश्टर के मुख्यमंत्री रहे है देश के रक्षा मंत्री रहे है देश के अलग-अलग सिक्रिटी एजेंसिस के बारे में उनकी जानकारी भहुती महत्वपुर्ण है उनको इसके बारे में अलुभव है एक बात मैं आपको कहता हूँ जब से ये भीमा कोरेगाउ का अंदोलन या भीमा कोरेगाउ की एलगार परिशद या एलगार यात्रा महाराष्ट में चुरू हुआ है तब से इस एलगार यात्रा पर अर्बन नक्सलिजम का आरोप हुआ है या आरोप क्यों हुआ है? आज हे नहीं हुआ है जैसे कि JNU में कनहिया कुमार पर, उमर खलिक पर यही आरोप लगा था रोईत वेमूला पर यही आरोप लगा था या फिर उत्तर प्रदेश में चंदरशेकर रावण पर भी यही आरोप लगा था आज एक साल बाद भी चंद्रशेकर रावन जेल में हैं उनके उपर एने से लगाया गया है जब जब महराश्टर में या देश में दलित या अलपसंख्यां या अधिवस्यों को आंदोलन उबर आता है उसके उपर नक्सलिजम का आरोख सरकार की तरफ से लगाया जाता है ये हमारा हनुग हुए महराश्टर का दलित अंदोलन हमेशा ही बहुती आक्रमक रहा है इस आक्रमकता से हमारी सरकार निपट नहीं सकती अगर नक्सलवादी या माववादी कुछ गलत कर रहे अगर वो हिंसा फैला रहे तो उनके उपर कानून के तहट कारवाई करनी चाहिए लेकिन आप कानून का गलत तरीके से इस्तेमाल नहीं कर सकते आप सिविल राइट्स का हनन नहीं कर सकते पुने पुलिस ने जो कारवाई किये इसलिए बहुत सारे सवाल उस पर खड़े होते जब से ये भीमा कोरे गाओं में एक जन्वरी के दिन हिमसा हो गई तब से आज तक बार-बार ये आरुप लगा है कि इसके पीछे मनोहर भीडे और मिलिन एक बोटे है महाराष्टा पुलिस ने इन दोनों के उपर कोई कारवाई नहीं किया मिलिन एक बोटे को गिरफतार भी नहीं किया उनको ऐसे एक अपॉर्चुनिटी दी कि वो हर कोर्ट में गए उन्होंने एंटिसिप्टरी बेल के लिए अपलाई किया निचले कोर्ट में किया, है कोर्ट में किया, सुप्रीम कोर्ट में किया तब तब महाराष्टा पुलिस ने उनके उपर कुछ खारवाई नहीं किया उनको गिरफतार नहीं किया जब सुप्रीम कोर्ट ने इनका एंटिसिप्टरी बेल रिजेक्ट कर दिया तब महाराष्टर पुलिस ने इनको गिरफतार किया आज वो बेल पर है संबाजी बिड़े के खिलाफ तो कोई सबूत नहीं ऐसे महाराष्टर के मुख्यमंद्री देवेंद्र परणिस विधान सबावें बताते हैं भिमा कोरेगाउं में जो हिंसा हो गई उसकी तहकिकात करने के लिए महाराष्टर सरकार ने एक समिती नियुक्त की है उस समिती का रिपोर्ट अभी आया नहीं है कुछ तहकिकात नहीं हुई है कुछ प्रक्रिया नहीं हुई फिर भी महाराष्टर की मुख्यमंद्री कहते हैं कि मनहोर बिड़े के खिला कोई सबूत नहीं है ये पूरा मामला जो है शक पैदा करने वाला है क्योंकि मिलिन एक बोटे और मनहोर बिड़े दोनों संगर परिवार से जुड़े हुए है मिलिन एक बोटे और मनहोर बिड़े दोनों इस व्यापक हिंदुत्व परिवार के रैडिकल लेता है इनके उपर कारवाई करने से फड़न्विस की सरकार इंकार कर रही है और अगर इनके उपर कारवाई नहीं करना चाहिए तो किसके उपर तो दोष देना चाहिए तो मुझे लगता है आज ये भीमा कोरेगाउसे जुड़ोए कुछ कार्य करता जो है उनके उपर उन्होंने UAPA लगाया है ऐसे कानून इस्तेमाल करके कार्य अतकरताओं को जेल में रखा जाता है बाद में उनको बेल नहीं मिलता इसमें एक कार्य करता है जिनका नाम है सुदिर डवले इनको पहले भी महराश्च्र सरकार ने माओ इजम का आरोप लगा के जेल में रखा था तीन साल के बाद कोर्ट ने उनको निर्दोश पाया सरकार ने अपिल की उपरी कोर्ट ने भी निर्दोश पाया वो बाहरा आज भी सरकार वही कर रही मेरे मन में यह शक है अगर सरकार के पास सबूत है कुछ एवीडन्स में है वो कोर्ट में पेश कीची इंडियन पिनोल कोड़ आपके सामने है उनकी धाराये लगाई है और कोर्ट में केस रखिये यूए पिये लगाने की जरुवत क्या है ये भी सरकार को या पुलिस को साफ करना चाहिए नरेग्रम होती जब गुजरात के मुख्यमंद्री थे तब भी ऐसी साजी से सामने आए थे 2009 में, 2010 में, 2011 में, बाद में, 2013 में इसलिए सवाल उठरा है कि जब चुनाव सामने आता है, चुनाव नजदिक आता है तब भी ऐसी साजी से सामने क्यों आती है पुलिस प्रेस कॉंफरेंस करती है बाद में उस प्रेस कॉंफरेंस का क्या होता है उस साजिस का क्या होता है इसके बारे में कोई भी जानकरी हमें मिलती नहीं 2014 में नरे दरमदी प्राइम मिनिस्टर बन दे उनके प्रधान मत्री बनने के बाद 2015 के बाद एक भी साजिस सामने नहीं आया अभी अगला लोगसभा चुनाओ आया है तो ये साजिस सामने आई ऐसा आरोप हो रहा है इसलिए ये सवाल पुछने चाहिए कि पुने पोलिस ने ये सारी जब तहक्रकार की तो किसको इनफॉर्म किया था हमारे देश में एक सिकुरिटी एजनसी नहीं है NSA है, CBI है, Central Agencies है उन्हें पोलिस ने ये जो कारवाई है अकेले की या इनको भी इनफॉर्म किया था देश की जो होम मिनिस्ट्री है उसने क्या किया? उन्होंने कौन सी कारवाई की? उन्होंने फॉलॉप कौन से किया? इसकी भी तहकीकात होनी चाहिए मुझे लगता है अगर पधान मंत्री के हत्या का शडियंत्र हो रहा है तो बहुती गंबीर बात है उसको गंबीरता से लेना चाहिए लेकिन अगर पुलीस अपने बरताओं से इस शडियंत्र का मजाग बनाती है तो इसके लिए पुलीस को और सरकार को जिम्मेदार धरना चाहिए मेरे मन में शक है कि पुलीस अपने पुलिटिकल मास्टर्स के आदेशों के अनुसार काम कर रही है इसलिए जैसे शरत पहार करते है एक पुलीसिटि स्टंड सामने आता है अगर ये जो खत है जिनमें लिखा है कि प्रधान मंदरी की हत्या की शाजीश्ती वो अगर सच है तो पुलीस को उसका समर्थन करने वाला एविडन्स कोर्ट में रखना चाहिए ये नहीं होता तो पुलीस के काम पर पुलीस के क्रेडिबिलिटिप पर सवाल पैदा होगा जन्ता के मन में पहले भी महराश्टर की पुलीस का एक तपका अंटी दलित है ऐसा आरोप लग चुका है 97 में रमावई नगर हत्याकान के बाद या खैरलाण जी के हत्याकान के बाद पुलीस का बरताओ दोचा वो संदेहास्पत था रमावई नगर हत्याकान या फिर खैरलाण जी जिस तरह से पुलीस ने अपना इंवेस्टिकेशन किया उसके बारे में बहुत सारे आरोप लगे मुझे याद है जब खैरलाण जी के पाद कुछ हिमसा हो गई तब भी नक्षलवाद का आरोप लगा था इसलिए यह जो सवाल है इसका जवाब पुलीस को देना होगा इसका जवाब सरकार को देना होगा अगर वो जवाब नहीं मिलता है तो लोग आप पर विश्वास नहीं करें